हे गाईज जहीन सो क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बता दूँ कि अगर आपके एंटरेंस एक्जाम के सिलिबस में reasoning, quantitative aptitude या mental aptitude या फिर computer mentioned है तो ये e-book आपके लिए रामबान साबित हो सकती है क्योंकि इस e-book में आपको ये तीनों ही subject complete covered मिलने वाले हैं और यहाँ पे आपको हर वो pattern बताया गया है जो कि आपके entrance purpose से important है पूरा पूरा जो निचोड होता है और हर एक pattern आपको यहाँ पे cover किया गया है इसमें आपको सिर्फ लिखे हुवे questions नहीं बलकि उसका answer वीडियो के तुरू explanation आपको जो है वो समझाये गया है WhatsApp नमबर के तुरू आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं और comment box में अपना doubt भी comment कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं quantity किसे बोलते हैं that can be express in numbers जिसे हम numbers में explained कर सकते हैं जिसे number में express कर सकते हैं that is what quantity अब जिसे age है बताते हैं हमकी 17 साल के हैं 18 साल के हैं हैं 20 साल के हैं 25 साल के हैं 80 साल के हैं 90 साल के हैं यह क्या है कुछ चीज को quantity में express कर रहे हैं numbers में express कर रहे हैं that is why it is called as quantity age quantity है temperature भी quantity है 32 degree Celsius 28.2 degree Fahrenheit and so on so यह सब हमारा quantity है physical quantity कि आच आप करें quantity that को भी law of physics quantity तो हो गया कि जिसे हम number में express कर सकते हैं लेकिन फिजिकल quantity की बात करें तो जो हमारे फिजिक्स के लॉज को फॉलो करती है वो सब हमारे यहां पे फिजिकल बड़िटी में आती है जैसे कि फोर्स हुआ हुआ नियूटर हुआ पो पी एक यूनिक है नियूटर और इस की जो जो आपका किलो ग्राम और आपको देखने को मिलता है म्केश सिस्टम है तो यह चीज़ आपको जान रखने है नेक्स यहां को ऐसा ही नोटको बताना चाहूंगा कि फंदमेंटल जूटक्स हमारे बास फोटल कितनी है है तो यह सब आपको ज्यान रखना है बेसिक है लेकिन ज्यान रखना है कुछ भी बूच सकता है तो आपको बेसिक से एकड़म जो टिपिकल लेवल है वहां तक भी लेकर चलिए बीडिए दिए और यहां पे जो आपका का अनुन töल म नाते हैं और लुमिनमे इंस्किटी इम्परिदें यहां पी और याल है एक कौने क्ते रॉडब कर देभा न्सकिया वहां कितने ताइप के यूनित होते हैं तो तीन ताइप के होते हैं जैसा कि आपको की तरह है MKS, CGS and FPS. MKS का मतलब है मीटर, किलोग्राम, सेकंड and CGS का मतलब है सेंटी मीटर, ग्राम and सेकंड. Similarly FPS का मतलब है foot, pound and second. using, used during the period of British Earth, जो FPS system है, यह British period में used हुआ था, आपको यह भी याद रखना है. अभी प्रजेंट में हम MKS system used करते हैं, अपने SI unit यहाँ पे आप देख सते हो कि International system, SI unit का आपका form, जो full form होता है, क्या है, तो International system of unit, note कर लिजे. International system of units यहाँ पे full form होता है, और इसको यहाँ पे 1971 में फ्रांस में accept किया गया था, पैरिस में. यह जो है, MKS system का यहाँ रिखना है, वो total 7 plus 2 यहाँ पे, SI units यहाँ यहाँ आपको देख सते हैं, तो यहाँ पे 7 plus 2 यहाँ पे 9 देखने को आपको देख सते हैं, यहाँ आपको गता है, कि 7 आपकी fundamentals है, और यहाँ पे supplementary units आपकी 2 है, ठीक है? यह मतलब एक basic structure दो होता है, उसकी बाद की वैसे, तो वैसा है quantity बहुत सारी होती है, बट यहाँ पे basic दाने, बुला बर बुलना हो, तो जो आपका main model है, वो यहाँ पे fundamental देखे, तो 7 units होती है, overall और supplementary 2, तो total 9 बोल सके हैं, 7 plus 2 आपको देखना है, अब पर आती है, force की, तो force की अगर हम बाद करें, तो force की यहाँ पे हम देखे हैं, तो CGS में इसकी जो जूनित होती है, वो होती है, dyne, dyne, not dyne, it's dyne, dyne, cgs system, कीच है, and here system में देखें, तो newton होती है, 1 newton is equal to 10 की पावर 5, dyne होता है, और 1 newton को ही हम, यहाँ पे kilogram meter per second square में भी लिख सकते हैं, f is equal to, ए f physicals to m a, यह newton के किस law में बताये गया है, पुरी class कर दीचे, फिर बतायेगा, वर्क का जो formula होता है, आप रहाद रखना है, f d cos theta होता है, जब हमारा theta दिया होता है, otherwise हम f d लगा सकते है, f is for force and d is for displacement, वर्क तभी होता है, जब वहाँ पे displacement होता है, अगर no displacement आया, तो वहाँ कोई पर पर नहीं हुआ, यह कहती है physics, okay, next जरते हैं, आगे बढ़ते हैं, और यहाँ पर देखते हैं, अगला concept हमारा क्या होनने वाला है, तो dimensions of important units, आभी आपको देखने को मेलेंगी, कुछ important dimensions पर आपको ले कर आया हूँ, इस class में, आगे और भी लाँगा, पहराल यहाँ आप देख सकते हो, speed का जो formula है, वो है, distance upon time, और इसका dimension जो है, वो MLT-1 आपको देहान रहता है, similarly, velocity में displacement upon time होता है, और इसकी जो dimension होता है, lt-1, speed और velocity में difference है, याद रखे ज़िए, speed में हमारी displacement upon, sorry, distance upon time होता है, speed में, and velocity की बात करें, वहाँ पर displacement upon time देने को मिलता है, acceleration की ब बात करें, तो इसका dimension होता है, वो आपका होता है, lt-2, okay, याद रखता है आपको, next, यहाँ पर बात करें, तो force हमारा आता है, force का भी मेंने आपको बता है, इसको dine-bis की unit होती है, और dine-bis की unit होती है, kilogram meter per second, इसका भी हम इसको लिखते है, next आपको बात करें, तो यहाँ force is equals to m into a, mass acceleration, यहाँ आपको बता है, this for mass and a is for acceleration, इसका अगर हम dimensional formula देते हैं, तो m lt-2, यहाँ पर इसका dimensional formula बन जाता है, next, एक important unit है, यहाँ रखता है आपको pressure, pressure का जो formula होता है, वो होता है, force upon area, क्या, force upon area, अब इसके हम जो है, आपका formula देख लेते हैं, तो m lt-2 upon l2, ठीक है इसको solve करेंगे, हम तो हमारा बन जाएगा, यह, जो main formula बोजी आपको देखना है, ml-1, t-2, ठीक है, अब यहाँ आप में बता दो कि pascal जो है, वो barometer से measure किया जाता है, ठीक है, pascal measured by barometer, और 1 bar is equals to 10 की power 5 pascal होता है, यह भी आपको दियान में रखना है, 1 bar is equals to 10 की power 5 pascal, session अगर अगर अच्छा लगए हो, तुसको like जरू करिएगा, चैनल का अगर आप नहीं तो चैनल की subscribe कर सकते हैं, plus bell button दबा सकते हैं, जिसानल जीनों में सभी request videos और classes का update सापको मिल जाएगा, कुछ भी अगर ठीक हाद है, तुसको solve करने की जाएगा, तुसको solve करने की जाएगा, ज सकते हैं, जिसानल की जाएगा, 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 जिसानल की